स्वागत है दोस्तों आपका अपने चैनल SG foodworld में। आज मैं लाई हूँ दोस्तों आप सबके लिए इंस्टेंट sizzling brownie की रेसिपी। लॉकडाउन है और आपको brownie खाने का मन है तो ये रेसिपी आप ही के लिए है। सिर्फ पाँच मिनट में बनने वाली ये brownie घर में पड़ी सामग्री के साथ आसानी से बन जाएगी। सिर्फ दो मेन Ingredients के साथ झटपट बनने वाली ये रेसिपी बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको बहुत पसंद आने वाली है। रेसिपी की शुरुआत करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें ताकि आगे आने वाली सारी रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आ पाए। एक बार Ingredients पे नज़र डाल लेते हैं और देर ना करते हुए चलिए बनाते हैं इंस्टेंट sizzling brownie. एक बाउल लेंगे, उसमें ऐड करेंगे छः Parle G के Biscuit. Parle G के Biscuit की जगह आप कोई और Biscuit भी ले सकते हैं बिना क्रीम वाले। फिर डालेंगे पाँच Oreo biscuit chocolate cream flavour. इसकी जगह भी आप चाहें तो कोई और चॉकलेट क्रीम Biscuit जैसे कि बॉनबॉन भी ले सकते हैं। अब ऐड करेंगे डेढ़ टेबलस्पून चीनी। अगर brownie में आपको मीठा ज़्यादा चाहिए तो आप चीनी की क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं, पर क्योंकि Biscuits में भी मीठा होता है तो इतनी चीनी काफ़ी रहती है। ऐड करेंगे आधा कप दूध। Milk यहाँ पे जो हमने लिया है वो बॉइल्ड Milk लिया है। Milk ऐड करते समय वार्म होना चाहिए। मैंने 20 सेकेंड्स के लिए इसको माइक्रोवेव में गर्म कर लिया है। एक बार सारे Ingredients को अच्छे से मिक्स कर लेंगे स्पैचुला की मदद से। ये जो मिक्सचर है इसको ग्राइंड करेंगे अब, ताकि सारे Ingredients अच्छे से मिक्स हो जाएं और जो brownie है बहुत ही स्पॉन्जी बने। मिक्सचर रेडी है। अब कुछ आलमंड्स मैंने ग्रेट करके रखे हैं, वो मैं इसमें ऐड कर दूंगी। आप कोई और नट्स भी इसमें ऐड कर सकते हैं, Walnuts जैसे। बहुत ही क्रंची और नटी टेस्ट आता है इस brownie में। मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब एक माइक्रोवेव सेफ बाउल लेंगे जिसमें ये brownie आप बनाना चाहते हैं। ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। बाउल के साइड्स में भी अच्छे से ग्रीस करना है। आप पार्चमेंट पेपर या बेकिंग पेपर को इस शेप में काटेंगे ताकि ये नीचे अच्छे से सेट हो जाए। अगर आपके पास बेकिंग पेपर नहीं है तो आप मैदा भी डस्ट कर सकते हैं। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट स्टेप है ताकि brownie नीचे स्टिक ना हो और ईज़िली डीमोल्ड हो जाए। इस बेकिंग पेपर के ऊपर भी एक बार ये अच्छे से ग्रीस कर लेंगे ऑयल।
जब ये रेडी हो जाए तब हम ऐड करेंगे मिक्सचर में Eno वन फोर्थ टीस्पून से थोड़ा सा ज़्यादा। जो Eno मैंने लिया है वो लिया है fruit salt lemon flavour. Eno डालते ही बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब बिना किसी देरी के इस सारे मिक्सचर को ट्रांसफ़र करेंगे माइक्रोवेव सेफ बाउल में, जिसमें हमें brownie बनानी है। ऊपर से डालेंगे ग्रेट किए हुए बादाम, लुक के लिए भी और टेस्ट के लिए भी। माइक्रोवेव करेंगे इसे चार मिनट के लिए। माइक्रोवेव हो चुका है तो चेक कर लेते हैं brownie अच्छे से बनी है या नहीं। ये देखने के लिए एक टूथपिक लेंगे और उसे बिल्कुल सेंटर में डालेंगे। अगर ये टूथपिक क्लीन आती है तो मतलब ये brownie अच्छे से पक गई है। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट टिप है दोस्तों आपके लिए। किसी भी चीज़ को अगर आपने चेक करना है कि वो पक गई है या नहीं, उसके सेंटर में से चेक कीजिए, क्योंकि मिक्सचर जो है वो सेंटर में देर से पकता है। तो brownie बिल्कुल रेडी है। अब इसको 10 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ठंडी होने के बाद एक नाइफ़ लेंगे और नाइफ़ को brownie के चारों ओर, जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ, बिल्कुल वैसे ही घुमाएंगे। एक प्लेट लेंगे और brownie को डिमोल्ड करेंगे उस प्लेट पे। वाओ, कितनी delicious लग रही है ये। मेरे तो अभी से ही मुंह में पानी आ रहा है। कितनी सॉफ्ट, स्पॉन्जी और कितनी जल्दी बनने वाली रेसिपी है। अब sizzling brownie को असेंबल करने के लिए सिजलर प्लेट गरम कर लेते हैं। पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर इसे गरम कर लेंगे। गरम होने के बाद टोंग की मदद से सिजलर प्लेट को वुडन प्लेट पर रख देंगे। अब इस पे रखेंगे दो पीस brownie के। ऊपर से ऐड करेंगे चॉकलेट सॉस। अब ऐड करेंगे vanilla ice cream scoop, grated almonds and chocolate sauce as much as you like. बिल्कुल रेडी है ये। इस रेसिपी को आप शुरुआत से लेकर अंत तक बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए। मैं गारंटी करती हूँ कि आपके घर में सबको बहुत ही पसंद आने वाली है, जैसे मेरे घर में सबको बहुत पसंद आई है। मिलूंगी ऐसी ही और मज़ेदार झटपट बनने वाली रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर। भूलिएगा मत सब्सक्राइब करना और इस रेसिपी को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना।